दोस्तों आप सभी का मेरे यूटूब चैनल को फार्देख स्वागत है तो जो एक्जेट एक्जाम की सीरी चल रही है उसमें आगे के कुश्चिन जल्दी से देख लिते हैं जो फार्मा कोलोजी सब्जेक्ट से रिलेट रखते हैं तो बिना देरी किये बिना स्किप किया प्रिक्ट आँसर हो जाता है उप्सन नमर्स C, ट्रू कोलीन इस्ट्रेज इस दर राइट आँसर, उप्सन नमर्स C, बिल्कुल कर्रेक्ट आँसर हो जाएगा नेस्ट कुश्चिन ए 29 नमर्स कुश्चिन, विच उप फूलोविंग रिसेप्टर्स आर फांडेन स्नेप्सि बिल्कुल कर्रेक्ट आँसर हो जाएगा, नेस्ट कुश्चिन ए कुश्चिन नमर्स 30, विच उप फूलोविंग रिसेप्टर्स आर प्रेजेंट ओन दा इफेक्टर सेल, मेंब्रेन्स, ओफ स्मूथ और कार्डियक मसल्स, ग्लेंट्स, एटीसी, M1 रिसेप्टर्स, M2, M4 और M5 रिसेप्टर्स, तो इसका कर्रेक्ट आँसर हो जाएगा, M2 रिसेप्टर्स इस दर राइट आँसर, ओप्सन नमर्स B बिल्कुल कर्रेक्ट आँसर हो जाता ही, नेस्ट कुश्चिन है कुश्चिन नमर्स 31, विच उप दा फॉलोविंग आर कॉलिनर्जिक यानि फिलो कार्पीन इसका कर्ड़क्ट आँसर हो जाएगा, नेस्ट कुश्चिन है कुश्चिन नमर्स 32, विच एलकुली क्या65 बिल्कुलिन ये मस्कैरिमिंग जेकब बरजीलियस, विच बैरॉन बॉल लाइबेक, जोसेप ब्लेक और डेललि तो इसको बिल्ली कुश्च M1 Receptors, M2, M4, M5 Receptors, तो इसके correct answer हो जाएगा, M2 Receptors जो smooth muscles हैं, वह contain करती है M2 Receptors, option number B बिल्कुल correct answer हो जाएगा, Next Question, Question No. 34, Muscarine is obtained from the poisonous mushroom, Erika Ketsu, Emanita Muscaria, EJ Thrichita Indica, Ocitrus, NTM, तो इसके correct answer हो जाएगा, option number B, Emanita Muscaria is the right answer, option number B, बिल्कुल correct answer हो जाएगा, Next Question, Question No. 35, आपकी स्क्रीन पर आप देख सकते हैं, Excessive Profuse Sweating Trumbed Age, तो उसे क्या कहा जाता है, जो Excessive Profuse Sweating होता है, उसे क्या कहा जाता है, डिमेंशिया, डाइफोरेसिस, स्यूडो कॉलिनिस्ट्रेज, बियूट्राइल कॉलिनिस्ट्रेज, तो उसे दोसको कहा जाता है, डाइफोरेसिस, यानि अत्ते दिक पसीना आना क्या कहलाता है, वो कहलाता है, डाइफोरेसिस, option number B, बिल्कुल correct answer हो जाएगा, तो इस तो इसका correct answer हो जाएगा, option number C, बियूट्राइल कॉलिनिस्ट्रेज, जो बियूट्राइल कॉलिनिस्ट्रेज की फुल फॉर्म होती है, यानि दा बियूट्राइल कॉलिनिस्ट्रेज, इस दा correct answer, option number C, next question is the last question of this video, 37 number question आपकी screen पर आप देख सकते हैं, तो इस तो इसका correct answer हो जाएगा, option number D, बिल्कुल correct answer हो जाएगा, इसी के साथ अमने फार्मकोलोजी एंड टॉक्सकोलोजी के top 10 MCQ कॉंप्लीट कर लिए है, अगर आपको महारी वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, और अपन दो तो में सिर्क नाप्लो को लाएगा, तेंको तो तो